हेलो गाइस वालकम बाक टू माय यूट्यूब चैनल और इस पर्टिकुलर इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके साथ और आप देखवा होगे कि किस तरीके से हम बहुत ही कम पेजों में भी एक अच्छे खासे एक्जाम को ग्रैक कर सकते हैं तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले या नोट को शेयर करने से पहले तो कुछ बच्चों में पुछा था कि बुक्स के बारे में कि कौन सी बुक है आप बता सकते हो जो हमें रेफर करनी चाहिए एक्जाम के लिए है मेरा कोई इसमें कोई भी एडवाईज या सजेशन नहीं होने वाला है क्यूंकि मैंने जो कुछ चीज खुदी एक्स्पिरियंस नहीं कि वो मैं आपके साथ शेयर कैसे कर सकती हो राइट तो मैंने कोई भी बुक रेफर नहीं की थी क्योंकि मेरा यह मानना था कि यार चीज एच्चो के लिए तो मतलब यूट्यूबब पर भी अल्यदी इतना सारा मटीरल है और और इसके लाब मेरे पास जो मेरे स्लेपर्स की बुक थी एतर तो सब्सक्राइब के लाउट में या नहीं नहीं किरेंब किया लेकिन नहीं 50 पर मोखे ब्सक्राइब करने कोुछ कुछ भी कॉंटेंट दे रहे हैं बट हमको बहुत ही स्पेसिफिक अपने टाइम को बचाते हुए तो ओरिजिनल चीजों पर और जो रियल फैक्ट से उस पर ध्यान देना है राइट तो यह तो हो गया बुक्स को लेके अब आता है कि कुछ बच्चों का टॉपिक है कि कुछ दो यह तो नहीं करते हैं यह तो इस लिए मतलब एक सिम्पल सा रिजन यह है कि मतलब बच्चों को पता ही है यार CHO के लिए क्या पढ़ना है, community इसमें पॉर्टेंट है, है ना, community का यह certificate इंटेग्रेट किया गया है, हो इसी ले किया गया है, तो जो भी states CHO का syllabus प्रोवाइट नहीं करते हैं, वो बच्चे क्या कर सकते हैं, कि किसी भी state का syllabus उठा लीजे वहीं का भी syllabus उठा लीजे चलेगा, विकोश CHO का job overall same है, है ना, तो syllabus भी same है, और overall जहां तक भी सारे questions आने वाले हैं, जो भी important areas हैं, topics हैं, वो भी सारे CHO के लिए same है, ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ हमारा एक चीज है GK, उसको छोड़के आपको कोई टेंशन लेनी की जर अच्छा होगे, last three months की, अगर आप last day पढ़ने मैठो GK, या अगर आप डेली पढ़ते हो GK तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो आपको GK की भी टेंशन नहीं लेनी है, बिल्कुल नहीं लेनी है, ठीक है, और अगर अगर अपको मेरी बिलीव नहीं हो रहा है, तो आप क और उन क्वाई इस की जो की कमेंट्स में पूछी कहीं थी, टेलिग्राम ग्रूप पे, so, अब हम बात करेंगे, my CHO notes, so, ये है मेरी CHO notes, ठीक है, अब ये कितने पेज़े दिला देख लेते हैं, एक, डो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 17, 18, यहां से फार्मा शुरू हो गया है, यहां देख सकते हूं, यहां से फार्मा शुरू हो गया है, यह अलग से, जो अभी मैं specific exams, दूसरे exams के लिए प्रिपेल कर रही हूं, यह उसके लिए content यहां से शुरू हो गया है, तो यह आपके कितने, मैंने कितन multiple times revise किये थे, ठीक है, तो मैं अभी इसको side में लग देती हूं, यह वो notes है, जो मैंने multiple times revise किये थे, इसके लावत, एक दो, I think, topic और है, for example, vaccination का, हां, उसके दो pages और हैं, क्योंकि वो मैंने दूसरी notebook में लगे थे, तो इस तरीके से, कुल मिला कि यह 20 pages हो जाते हैं, और ना ए यह 20 pages ही हैं, जो मैंने पढ़े थे, तो बच्चों, इन 20 pages में ऐसा क्या है, तो मैं आपको दिखाती हूं जबारा से, suppose, यहाँ पर आप देख सकते हो, यह page, अगर दिख पा रहा है, तो यह देखो आप, अगर आपको यह page धंग से दिख पा रहा है, स्क्रीन पे, तो आप पा रहा होगे, कि कहने को तो यह 1 page है, लेकिन यह 1 page ही अपने आप में 4 page का काम कर रहा हूगा, क्योंकि यहाँ पर जो हर एक चीज लिखी है, हर एक छोटी से छोटी चीज, ठीक है, वो एक question है अपने आप में, तो कहने को यह 1 page है, तो मेरे मन को शांती मिलती है कि हाँ मैं मैंने एक page तो पड़ा, लेकिन यह 4 page का काम कर रहा है, है ना, तो कोई टेंशन लेनी की बात नहीं है, आप दिख सकते, छोटा-छोटा, जहां पर जो भी है, मैंने हर तरीके से, ऐसा निदा कि मैं पस page की कमी हूँ, मैंने एक topic तेयार किया सपोस, और उस topic के कोई भी भी न माइन पर बहुत एज़ा असर पड़ेगा, बहुत सारे pages देखके, ऐसा कुछ ही था, तो अब यह हो करें मेरे notes, ठीक है, अब यह notes का आना, आप लोग मुझे बताओ, कि क्या करना है, या तो मैं यह notes आपके से share कर दूँ, बट बच्चों कर मैं यह share कर दूँगी, तो शाय कर सकते हैं, या दूसरा हो सकता है कि हम हर एक दिन एक page समझा सकते हैं, हर एक दिन एक page explain कर सकते हैं, जिसके आप अपनी तरीके से अच्छे-च्री राइटिंग में notes बना सकते हो, तो इस तरीके से हम लोग आगे 20 days notes लेके चलें, या फिर जैसे चल रहा है, सब कुछ वैसे आपने previous year paper solve कर रहे हैं, अभी हम फिलाल, तो मैंने उसमें बताया भी है कि question papers, अगर आप solve करने बैठे हो, तो उसकी technique क्या होनी चाहिए है, कोई भी question paper है, previous year paper, कहीं से भी मिल जाएंगे, आपको मेरे telegram group से भी मिल जाएंगे, और उसका नाम आपको पता ही है, RN, RNS prints ही है, आपको वहाँ पर, जो उपर pinned messages दे रखे होते हैं, वहाँ पर जाके आपको CHO previous year papers मिल जाएंगे, और papers को solve कैसे करना है, questions को लगाना कैसे, वो सारे videos हमारे, पास अभी 2, 3, 4 जितने भी videos अवैलेबल है, आप लोग अपने घर पे भी बैठके previous year papers ट्राय कर सकते हो, या फिर जिसे तरीके से भी notes पढ़ने हैं, तो वो भी आप मुझे बता सकते हो, comment box में जाल से, जिस चीज पर आप लोग agree करोगे, वो ही चीज हम आगे continue रखेंगे, जिस चीज पर आप लोग agree करोगे, right, so ये तो हो गया notes का, सबसे important बात ये होती है, कि 20 pages के notes जो हैं मेरे, ठीक है, ये ऐसा नहीं है कि मैं ये कह दूं कि ये 100% guarantee देते हैं, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कहूंगे, क्योंकि भाई में को आपका कोई भी loss नहीं कराना, और इतनी high-five बातों करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, लेकिन मैं आपको ये कह सकती हूं, पूरी guarantee के साथ, कि जो मेरे 20 pages notes ह इनसे आपका maximum 80-90% portion cover हो जाएगा, और वो भी उस बच्चे का जिसका base पहले से कुछ ना कुछ है, जो zero से शुरू कर रहे हैं, बच्चे जो बिल्कुल basic से शुरू कर रहे हैं, zero level से शुरू कर रहे हैं, उनको मैं यही कहूंगी कि ये 20 pages के notes सबसे पहले पढ़ो, और उसके बाद भी जितनी चीज़ें मिल रहे हैं, जो जो मिल रहा है, वो पढ़ते चलो daily के daily, अपना syllabus जो है, और extra, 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 जितना चाहे हो, उतना पढ़ते रहो, क्योंकि आपका level अभी basic है, right, so जो zero से शुरू कर रहे हैं, उनको तो definitely time लगेगा, notes पहले से ही पताती, है ना, तो इस अब ऐसे बच्चों के लिए, ये depend करता है, student to student, ठीक है, मैं ये guarantee दे सकती हूँ, इस चीज में, कि अगर आप already 20-30% knowledge रखते हो, इस syllabus की, इस CHU की exam की, जो आपने previous year papers देख रहे हैं, तो ये 20 pages आपको 80-90% preparation तक पहुँचा सकते हैं, अगर आपको believe नहीं होता, तो मैं topics share कर दूँगी, explain कर दूँगी, और फिर आप उसी same topic के questions लगाने बैठना, आपके सारे questions होते चले जाएंगे, line से, ये मेरा promise है, ठीक है, मतलब 95% questions तो आपको उस topic के cover करी लो गया, right, so ये हो गया, सब कुछ, जो मैं को आपको साथ share करना था, और wish you all the best for your upcoming exams, thank you, और links, telegram channels की description box में available है, नीचे, वीडियो के नीचे, इस तरीके सिंबल होता है, उस पे click करने के बाद आप हमरे telegram channel पे हमें join कर सकते हो, वहाँ पे हम daily daily notes, videos, या फिर CHो के लिए regarding कुछ भी है, वो सब कुछ पोस्ट करते रहते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे भी आप हमें join कर सकते हो, इसके के लावा कोई भी किसी बतरी की help चाहिए, तो आप comment box में, जरूर से हमें बता सकते हो, thank you and have a good day.